दिल्ली के द्वारका एक्स्प्रेस वेपर भीशन सडक हाथ्चा हो गया द्वारका एक्स्प्रेस वेपर दो कारों की आफस में टक्कर के बाद आग लग गई गटना की सूशना मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेट की टीम मौके पर पहुँची और बच्चा आफकारी में चुट गई लेकिन आग इतनी तेज थी कि दोनों गाड़ियां चल कर राख हो गई इस गटना में एक व्यक्ती की मौत हो गई जबकि बाकी घायलों को अस्पिताल में भड़ती कराये गया है फिल्हाल मामली में चांच जारी है दिल्ली के द्वारका एक्स्प्रेस वेपर भीशन सडख हाथ सा हो गया द्वारका एक्स्प्रेस वेपर दो कारों की आफस में टक्कर के बाद आग लग गई गटना की सूशना मिलते ही पुलिस और फायर बिगेट की टीम मौके पर पहुची और बच्चा आफकारी में चुट गई लिकिन आग इतनी तेज थी कि दोनों गाड़ियां चल कर राक हो गई इस कटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई जबकि बाकी खायलों को अस्पिताल में भड़ती कराए गया है फिलहाल मामली में चांच जारी है दिल्ली के द्वारका एक्सप्रेस वेपर भीशन सडक हाथ्सा हो गया द्वारका एक्सप्रेस वेपर दो कारों की आफस में टक्कर के बाद आग लग गई गटना की सूशना मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिकेट की टीम मौके पर पहुची और बच्चा आफकारी में चुट गई लिकिन आग इतनी तेज थी कि दोनों गाड़ियां जलकर राख हो गई इस गटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई जबकि बाकी खायलों को अस्पिताल में भड़ती कराये गया है विल्हाल मामली में जाज जारी है अपडेट के लिए News Nation के इस QR कोड को स्कैन करें करें만 ही सबस्क्राइब